दोस्तों Pradeep Giri Academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हमारा जो टॉपिक है वो है application of differential equation. Application of differential equation पे ऑलरेडी मैंने दो वीडियोस बना दिए हैं और आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, अगर आप अपने सिलेबस में जाके देखोगे तो नेक्स्ट टॉपिक है आपका kirchhoff's law of electric circuit. अब बहुत सारे लोगों के मन में आ रहा होगा कि सर यहाँ पे ये फिजिक्स वाला फिजिक्स टू का पार्ट कैसे आ गया है, तो हम देखेंगे वन बाय वन हम चीजों को कंप्लीट करेंगे और मैं गारंटी दे रहा हूं कि आपको पूरा का पूरा सब कुछ आपको समझ में भी आएगा और हम मैथ्स की तरह ही इसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे हम फिजिक्स बहुत ही कम कोशिश करेंगे फिजिक्स की चीजों को लेकर आने के लिए, हम कोशिश करेंगे कि मैथ्स का सब्जेक्ट है तो मैथ्स की तरह चीजें चले। अब दोस्तों सबसे पहले कुछ चीजें थोड़ी बहुत फिजिक्स की हो जाए तो यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ, जैसे यहाँ पे अगर आप टाइम है तो टाइम का आपको पता है कि टाइम को हम किससे डिनोट करते हैं, टी से डिनोट करते हैं और उसका यूनिट भी आपको पता है सेकेंड है। Then electric charge है तो यहाँ पे हम उसे लेटर क्यू से डिनोट करते हैं और उसका यूनिट जो है वो प्लीज अगर आप कमेंट करके बता दोगे तो बहुत अच्छी बात है, कूलम्ब्स। Then इसके बाद करंट है, करंट यहाँ पे आई दिखाई दे रहा है तो उसका यूनिट क्या है प्लीज आप कमेंट करके बता दोगे तो बहुत अच्छी बात है, वैसे कोई जरूरत नहीं है, एम्पियर। Then इसके बाद रेजिस्टेंस, हाँ इसके यूनिट की बहुत जरूरत है जो मैं यहाँ पे लिख दिया हूं ओहम, जो ऑलरेडी आपको पता होगा, या तो ये सिंबल आएगा, अगर ये सिंबल ये लिखा हो तो समझ जाना वो रेजिस्टेंस दिया है। Then अगर इंडक्टेंस, बस आप ये नोटेशन याद रखो, देखो बहुत ईजी मैं कर दूंगा, आप अभी तक इतना सिंपल ये वाला टॉपिक आपने कभी नहीं पढ़ा होगा जितना सिंपल आपको लगेगा। इंडक्टेंस यहाँ पे दिखाई दे रहा है, उसको लेटर एल से हम डिनोट करते हैं, ये बस पता होना चाहिए। और दोस्तों ये उसका सिंबल है, ये पता होना चाहिए क्योंकि आपको डायग्राम ड्रॉ करना होगा और उसका यूनिट जो है वो है हेनरी, या तो आप कैपिटल एच उसे आप कंसिडर कर सकते हो। Then next है कैपेसिटेंस, जिसे हम लेटर सी से डिनोट करते हैं। एंड दोस्तों यहाँ पे देखो आपको दिखाई दे रहा होगा, एंड then यहाँ पे इसका यूनिट है। तो एटलीस्ट आपको बस ये तीन चीजें अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लेना है। Then यहाँ पे आपको इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स दिखाई दे रहा है जिसे हम कैपिटल लेटर ई से डिनोट करते हैं, और बाकी बस इतनी चीजें आपको, हाँ इसका यूनिट आप यहाँ पे वोल्ट याद रखना, वोल्ट में दिया रहेगा। इतनी चीजें बस आपको पता होनी चाहिए। The next है, हाँ अब देखो ये जो भी मैं यहाँ पे लिखा हूंगा बस उसे आपको अच्छे से दिमाग में बिठा लेना है, अच्छे से एक बार प्रैक्टिस कर लेना है, then मेरे साथ क्वेश्चन सॉल्व करने आना है। तो देखो आपको वन बाय वन सब चीजें सॉल्व करने आएगी। अब देखो voltage drop across resistance, voltage drop across inductance, voltage drop across capacitance. अब अक्रॉस रेजिस्टेंस की अगर मैं बात करूं तो यहां पे क्या आएगा दोस्तों, आर आई, ये याद रखना क्या आएगा, आर आई। Then अगर मैं अक्रॉस इंडक्टेंस की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों यहां पे क्या आएगा, L D I by D T, याद रखना क्या आएगा, D I by D T, please याद रखना। एंड दोस्तों अगर मैं अक्रॉस कैपेसिटेंस की बात करूं तो आप याद रखना क्यू बाय सी। प्लीज बस ये इतनी चीजों को आप अपने दिमाग में बिठा लो। देखो रेजिस्टेंस है तो आर है, बस उसके साथ आई मल्टीप्लाई है। Then यहाँ पे अगर इंडक्टेंस है तो एल है और उसके साथ D I by D T multiply है, याद रखना D I by D T, और यहाँ पे क्यू बाय सी। अब दोस्तों यहाँ पे आई जो है उसे हम ऐसे भी लिखते हैं, D Q by D T, ये भी आपको पता होना चाहिए। बस इतनी चीज अगर आपको पता है तो आप आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। अब चलते हैं आगे। अब दोस्तों यहाँ पे kirchhoff's law है। किरचॉफ्स अगर आपने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा उसके दो लॉ हैं, एक करंट का है, एक वोल्टेज का है। पर मैं यहाँ पे जो, जो चीजों की हमें रिक्वायरमेंट है मैं उसकी बात कर रहा हूं। देखो यहाँ पे बस एक टर्म याद रखो, voltage drop equal to electromotive force, मतलब ईएमएफ, मतलब ई। अब वोल्टेज ड्रॉप इक्वल टू मतलब क्या है, जैसे कि यहाँ पे मैंने एक डायग्राम बनाया है ये, अब इसी में आप यहाँ पे आप kirchhoff's law समझ सकते हो। देखो यहाँ पे आपको पता है कि ये क्या है, रेजिस्टेंस है। रेजिस्टेंस पे जो वोल्टेज ड्रॉप होता है उसे हम क्या बोलते हैं दोस्तों, आर आई। Then इसके बाद यहाँ पे क्या है, कैपेसिटेंस है। तो कैपेसिटेंस पे जो वोल्टेज ड्रॉप होता है उसे हम किससे लिखते हैं दोस्तों, क्यू बाय सी। और इक्वल टू यहाँ पे देखो ईएमएफ दिखाई दे रहा है तो यहाँ पे ई हो गया। तो यही, इसे ही हम क्या बोलते हैं, देखो यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस यहाँ पे is equal to electromotive force equal to E है। तो यही आपका दोस्तों क्या है, यही आपका kirchhoff's law है, वोल्टेज लॉ है। मैंने जानबूझ के यहाँ पे करंट लॉ नहीं लिखा क्योंकि हमें जिसकी रिक्वायरमेंट है उसके बारे में मैं यहाँ पे, मैं नहीं चाहता कि मैं आपको बहुत सारी चीजें यहाँ पे ऐसा अनवांटेड दे दूं कि जिससे आपका बर्डन और बढ़ जाए। अगर आप मेरे लेक्चर को देखोगे तो आपको एक मजा आ जाएगा और एक अलग सा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। अब दोस्तों नेक्स्ट है कि आपको दो तरह के इंटीग्रेशन के बारे में यहाँ पे पता होना चाहिए, और मेरा सजेशन है कि एटलीस्ट अगर आपको इसके बारे में पता है तो वो भी बहुत बड़ा काम हो जाएगा। ये बस आपको पता होना चाहिए और ये भी थोड़ा सा पता रहेगा तो अच्छी बात है। देखो यहाँ पे ई रेस टू एटी है तो ई रेस टू एटी देखो मैंने सेम लिखा है। Then यहाँ पे अपॉन है अंडर रूट में, यहाँ पे देखो टी के आगे क्या है दोस्तों, हमेशा उसका स्क्वायर लेना है तो ए है, ए का स्क्वायर, और यहाँ पे दोस्तों टी के आगे यहाँ पे साइन के साथ क्या है तो बी का स्क्वायर, और दोस्तों इसके बाद साइन सेम लिखा हूं और यहाँ ब्रैकेट में क्या लिख रहा हूं बी टी, देखो यहाँ पे जो बी टी था वही लिखा हूं, और यहाँ पे माइनस, यहाँ पे क्या है दोस्तों फाइव, और यहाँ पे द वैल्यू ऑफ फाइव क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे अगर मैं इसकी बात करूं तो ये क्या आएगा tan inverse B by A, याद रखना पहले बी है देन ए है, प्लीज मिस्टेक मत करना। बस सेम टू सेम यही है, बस यहाँ साइन की जगह पे कॉस आ जाएगा। तो बस अगर ये एक आप एक बार अच्छे से प्रैक्टिस कर लो तो ये भी आपके दिमाग में हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे मैं दो तरह के सर्किट की बात कर रहा हूं। सबसे पहले यहाँ पे देखो मैंने आरसी सर्किट लिया है। आरसी सर्किट में मैंने सबसे पहले यहाँ पे देखो रेजिस्टेंस बना दिया है, यहाँ पे कैपेसिटेंस बना दिया है, देन यहाँ पे ई मैंने ले लिया है। अब देखो आपको करना क्या है, थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको kirchhoff's law के बारे में बताया था। देखो यहाँ पे ये आर का क्या हो गया, यहाँ पे आर आई, यहाँ पे आपको सी का पता है क्या आएगा, कैपेसिटेंस का Q by C voltage drop और इक्वल टू ई। देन उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद यहाँ पे आपको आई का मैंने थोड़ी देर पहले कुछ वैल्यू बोला था, ये देखो आप ध्यान से देखो, ये देखो मैंने आई का आपको वैल्यू याद करा है D Q by D T, तो ये वाला देखो वैल्यू मैंने लिखा है, देखो यहाँ पे मैंने आई का वैल्यू पुटअप कर दिया।
Then ये आई का वैल्यू हमेशा याद रखना कि यहाँ पे अगर कभी भी कैपेसिटेंस साथ में है तो आपको यहाँ पे इसका वैल्यू पुटअप करना है। Then d Q by d T लिखने के बाद हम आ, हम जो लेसन नंबर फ़र्स्ट में, अभी लेसन नंबर फ़र्स्ट में फिर से स्टार्टिंग कर रहा हूँ, तो मैंने ऑलरेडी उसके ऊपर एक लेक्चर्स बना दिए हैं और फॉर्मूले आपने लर्न कर लिया होगा, पर लेसन नंबर से ऑलरेडी हमने फ़र्स्ट के लेक्चर्स हमने बना दिए थे, बट फिर से हम मैं उसे डिजाइन कर रहा हूँ अच्छे से, तो चार पाँच दिन में मैं वो भी पूरा कंप्लीट करके दे दूँगा आपको। तो साथ में उसके अंदर हमने हम एक कॉन्सेप्ट पढ़े हैं, अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो यहाँ पे देखो हमने लीनियर differential equation पढ़ा होगा, तो जिसमें ये टर्म नहीं होता, तो मैं क्या करूँगा पूरे इक्वेशन को आर से डिवाइड करूँगा, तो देखो d Q by d T हो जाएगा, ये क्यू ऐसे ही रहेगा। देखो आर यहाँ पे आर अगर इसके नीचे आएगा तो आर आर कैंसिल हो गया, फिर यहाँ पे आर आया इसके नीचे आ गया, then इसके नीचे भी आर आ गया, तो फाइनली हमारा इक्वेशन इस फॉर्म में बना। तो ये आप एक दो बार लिख के प्रैक्टिस कर लेना, कैसे करें सर, फिर से मैं बता रहा हूँ, देखो यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ, आर यहाँ पे क्या होगा वोल्टेज ड्रॉप आ रहा है जो मैंने पीछे याद कराया, कहाँ पे याद कराया सर आपने, जरूर आप मेरे इस लेक्चर के बाद बहुत ही शानदार कमेंट करोगे। देखो यहाँ पे आ रहा है, बहुत सिंपल सा, लोगों को लगता है कि ये टॉपिक बहुत हार्ड है, पर मैंने बहुत सिंपल किया है। Then यहाँ पे आप सी की अगर बात करोगे कैपेसिटेंस पे क्या आएगा, voltage drop Q by C and which is equal to E, ये हो गया। Then sir अगर कभी भी कैपेसिटेंस अगर साथ में है तो हमें हमेशा आई का वैल्यू पुटअप करना है। हाँ, जो मैं बोल रहा हूं अगर कैपेसिटेंस साथ में है तो आई का वैल्यू पुटअप करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आर हो गया, आई का वैल्यू क्या हो गया d Q by d T, ये भी सर ने याद करा दिया था। Then Q by C and which is equal to E. Then दोस्तों इसके बाद d Q by d T मुझे differential equation, linear differential equation के फॉर्म में लेकर आना है। Then इसके बाद पूरे इक्वेशन को मैं आर से डिवाइड करूँगा, तो फाइनली यहाँ पे क्या हो जाएगा d Q by d T, और यहाँ पे क्या हो जाएगा क्यू, ये देखो ये सी और यहाँ पे आर आ जाएगा, एंड यहाँ पे भी दोस्तों आर आ जाएगा। कहाँ पे बस आर नहीं आया जो यहाँ पे था, आर आर कैंसिल हो गया। तो फाइनली ये हमारा, आपको हर एक क्वेश्चन इस तरह के क्वेश्चन को इसी से स्टार्ट करना है, तो प्लीज आप इसका प्रैक्टिस कर लो, चाहे कैसे। इसके बहुत सारे क्वेश्चन थियरी टाइप में आते हैं, थियरी टाइप में आते हैं मतलब आपको ऐसे ही सम को सॉल्व करना है, उससे भी आपको डरना नहीं है। अगर नंबर टाइप से पूछे तो और अच्छी बात है। अब देखो यहाँ पे lr circuit है, lr circuit में यहाँ पे आपको आर मिला और यहाँ पे एल मिला आपको, यहाँ पे एल भी आपको मिल गया इंडक्टेंस, उसको हम लेटर एल से हम डिनोट करते हैं। बहुत सिंपल है। देखो यहाँ पे, यहाँ पे मैंने एल का पहले लिख दिया, एल का वोल्टेज ड्रॉप आपको पता है L D I by D T, then R का क्या है आर आई। हाँ, अब यहाँ पे मैंने क्या बोला कि जब वो lr circuit रहेगा, जब वो सी आएगा तो ही आपको आई का वैल्यू पुटअप करना है। यहाँ पे आपको आई का वैल्यू नहीं पुटअप करना है क्योंकि यहाँ पे already D I by D T दिया हुआ है, वहाँ पे नहीं था इसलिए मैं d Q by D T लेकर आ रहा था। Then दोस्तों इसके बाद क्या करना है, हमें हमारे इक्वेशन में जैसे हम d Q by D T अकेला रखते थे, आर से पूरे इक्वेशन को डिवाइड कर रहे थे, यहाँ पे क्या है एल, तो पूरे इक्वेशन को एल से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे एल तो आएगा नहीं, यहाँ पे इसके नीचे एक देखो एक एल आया और इसके नीचे एक एल आया। सर इसे आप, आप एक बार प्रैक्टिस के तौर पे बता सकते हो, जरूर मैं बता सकता हूँ। देखो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे क्या, ये मैं ले रहा हूँ एल, वोल्टेज ड्रॉप इसका क्या आएगा D I by D T, Then दोस्तों इसका क्या आएगा आर आई और इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों ई। तो फाइनली क्या हो जाएगा D I by D T plus यहाँ पे क्या आएगा आर बाय एल आई और equal to E by L. तो इस तरह से अगर आप देखोगे तो ये भी एक Differential equation बन गया, लीनियर Differential equation, और हम आज आसानी से इसे हम सॉल्व कर सकते हैं। Then अब मैं क्वेश्चन पे आ रहा हूं। क्वेश्चन भी हम बहुत शानदार तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। यही क्वेश्चन सॉल्व करने के दो मेथड हैं। मैं डायरेक्ट स्टार्टिंग से नंबर्स लेके सम सॉल्व कर सकता हूं, या तो पूरा का पूरा थियरी की तरह सम सॉल्व करूं एंड मैं नंबर्स पे जाऊं, दोनों में से मैं कुछ भी कर सकता हूं। पर मैं नंबर से जाता हूं क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेस में नंबर से सॉल्व कराते हैं, तो इसलिए मैं चाह रहा हूं कि उसी तरह से जाऊं। देखो सबसे पहले रेजिस्टेंस ऑफ 100 ओहम, तो मुझे पता चल गया कि आर का वैल्यू कितना दिया है दोस्तों 100 ओहम। Then अगर मैं देखूं तो आगे इंडक्टेंस, मतलब अपने को एल का वैल्यू कितना दिया है दोस्तों zero point five, uh, zero point five H henry are connected in series with battery of, battery of 20 volt, मतलब अपने को ये दोस्तों ई का वैल्यू दिया है, कितना दिया है 20 वोल्ट। फाइंड द करंट, मतलब अपने को क्या फाइंड आउट करना है, I find out करना है दोस्तों। In a circuit as a function of T, मतलब आई आपको निकालना है टी के फंक्शन में। आई का वैल्यू आपको कौन से फंक्शन में निकालना है, टी के टर्म में निकालना है। देखते हैं कैसे सम सॉल्व होता है। सबसे पहले आप एक डायग्राम बना दो, डायग्राम नहीं भी बनाओगे तो भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। सबसे पहले इस क्वेश्चन में इंडक्टेंस की चर्चा की गई है, तो इंडक्टेंस के बारे में आपको पता है L D I by D T. मैं यहाँ पे, यहाँ पे ऊपर लिख देना according to kirchoff's law, voltage law. Then इसके बाद मैं अगर बात करूं तो रेजिस्टेंस की बात की गई है तो क्या आएगा आर आई और इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों ई। आपको ऑलरेडी मैंने पीछे देखो प्रैक्टिस करा दिया है, ये देखो पीछे पूरा प्रैक्टिस कराया है देखो यहाँ। Then आपको उसी तरह से सम स्टार्ट करना है। आपको पता है कि पूरे इक्वेशन को एल से हम डिवाइड करेंगे। Then इसके बाद D I by D T, यहाँ पे क्या आएगा आर एल आई और यहाँ पे क्या आएगा ई बाय एल। आपने पूरे इक्वेशन को एल से डिवाइड कर दिया दोस्तों। इसके बाद आपको क्या करना है, जस्ट मैं वैल्यू पुटअप कर रहा हूं, आप लास्ट में ही वैल्यू पुटअप कर सकते हो। आर का वैल्यू कितना है दोस्तों, आर का वैल्यू है 100 और एल का अगर मैं वैल्यू की बात करूं तो एल का जो वैल्यू है वो है 0.5। Then ये क्या हो जाएगा आई, then ई का वैल्यू कितना है दोस्तों 20 और ये भी है 0.5। तो फाइनली अगर मैं देखूं तो ये क्या हो जाएगा D I by D T. अब देखो ये 100 है, 0.5 मतलब 1/2 होता है, आप कैलसी में देख लेना, 2 ऊपर जाएगा तो ये डायरेक्ट 200 होगा, आप कैलसी में इसका कैलकुलेशन निकाल सकते हो। Then ये भी डबल हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा 40। अब अगर मैं ध्यान से देखूं तो मेरा ऐसा कुछ इक्वेशन बना है and this is the required equation of, uh, linear differential equation. ये लीनियर differential equation की तरह है। अब लीनियर differential equation की तरह है तो थोड़ा सा बहुत मैं एक्सप्लेनेशन आपको दे देना चाहता हूँ। ये आपको आपके आंसर शीट में लिखने की जरूरत नहीं है, ये जस्ट आपको लेसन नंबर फर्स्ट का ओवरव्यू दे रहा हूं। अगर कभी भी हमारा इक्वेशन इस फॉर्म में था dy by dx plus py equal to q, इस फॉर्म में अगर कभी भी हमारा इक्वेशन, वैसे मैं लेसन नंबर फर्स्ट के हमने अदिति मैम ने ऑलरेडी आपके लिए वीडियो बनाया, पर मैं भी बना दूंगा तो और अच्छे से मैं सब चीजों को आपको बता दूंगा। ऑलरेडी मैम ने बहुत अच्छे से सब चीजों को बताया है, आप देख सकते हो वीडियो। अगर आप यहाँ पे बात करोगे तो इस फॉर्म में वहां पे हमें लीनियर differential equation दिख रहा था। Then इसके बाद ये जैसे ही हमें दिख रहा था, then हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते थे ई रेस टू, यहां पे हम p dx रखते थे, याद रखना यहां अगर नीचे जो टर्म होगा वही हम रखते थे। और उसके बाद हम उसका जनरल सॉल्यूशन कैसे निकालते थे दोस्तों, जनरल सॉल्यूशन यहां पे कौन सा टर्म है दोस्तों, यहां पे देखो कौन सा टर्म है, y है, तो हम यहाँ पे y लेते थे। Then हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करते थे, then integration of, फिर से हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर लेते थे इनटू हम यहाँ पे q लेते थे, q का जो भी वैल्यू होगा, और हम यहाँ पे ये जो नीचे वाला टर्म है दोस्तों dx और प्लस यहाँ पे कोई भी कांस्टेंट हम ले लेते थे, जैसे मैं a ले लिया। ये पूरा का पूरा स्टेप स्टेप है आपका, आपका ये पूरा का पूरा जो kirchhoff's law है वो पार्ट आपका सॉल्व हो गया। अब आप आगे के पार्ट पे जब जाओगे तो आपको बस यही वाला पूरा का पूरा मेथड क्या करना है, यहाँ पे अप्लाई करने की कोशिश करना है। अब देखो मैं सबसे पहले क्या करूंगा, मेरा इक्वेशन इस फॉर्म में है। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकाल दे रहा हूं। देखो इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालता हूं ई रेस टू पी। अब देखो यहाँ पे dx है, यहाँ पे dx है, dx पर यहाँ पे dx था इसलिए वहां पे dx लिया। मेरा यहाँ पे क्या है दोस्तों, dt है। देखो आपको बहुत इजी हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्या लूंगा, dt। तो ये क्या हो जाएगा, e रेस टू पी का वैल्यू कितना है, हाँ देखो यहाँ पे जो y के आगे जो वैल्यू है p का है, तो वैसे i के आगे जो वैल्यू है ये कौन सा है दोस्तों, p का वैल्यू है, ये p है, और ये वाला जो वैल्यू है क्या है, q है। तो आप अलग से लिख सकते हो p और q। तो यहाँ पे क्या हो गया दोस्तों 200, और यहाँ पे क्या हो गया dt। तो फाइनली अगर मैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर का आंसर निकालूं तो e रेस टू 200 बाहर कांस्टेंट आ जाएगा, और अगर कुछ नहीं है तो वन का इंटीग्रेशन क्या आता है, वन की जगह पे अगर समझो वहां dx है तो x आएगा, तो वैसे dt है तो वहां पे t आएगा। तो फाइनली ये मेरा इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया। अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर आने के बाद अब हम क्या करेंगे, जनरल सॉल्यूशन पे आएंगे। पूरे फुल फॉर्म में लिखना जनरल सॉल्यूशन। जनरल सॉल्यूशन कैसे आएगा, जैसे यहाँ पे y है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, p के बाद क्या है, y है, तो वैसे यहाँ पे p के बाद क्या है दोस्तों, i है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, i into integrating factor, फिर यहाँ पे फिर से क्या आएगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर इनटू यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, q, और यहाँ पे जैसे dx है वैसे हमारे सम के यहाँ पे नीचे क्या है, dt है, तो यहाँ पे क्या आएगा dt। और आपको कंफ्यूजन ना हो तो इसलिए मैं कांस्टेंट टर्म a ले ले रहा हूं, आप कुछ भी ले सकते हो। अब देखो ये i ऐसे ही है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर का आंसर क्या है दोस्तों, e raise to two hundred t. Then यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये देखो इंटीग्रेशन, इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा, e raise to two hundred t. Q का वैल्यू कितना है दोस्तों, क्यू का वैल्यू अगर आप देखोगे तो फोर्टी है और ये dt है और ये प्लस ए है। अब देखो यहां से अगर आप स्टेप देखोगे तो पूरा का पूरा लेसन नंबर फर्स्ट है। अभी बस ये हमने यहाँ पे कवर किया है। अब देखो मैं थोड़ा सा इसे ऊपर ले रहा हूं, अब मैं कोशिश करूंगा इसे आगे सॉल्व करने के लिए। अब देखो यहाँ पे आए e raise to two hundred t, constant आपको इंटीग्रेशन पता है, अगर ये फोर्टी है तो बाहर आ जाएगा, जस्ट अंदर क्या बचा टू हंड्रेड टी और यहाँ पे डी टी प्लस ए। मैं जानबूझ के दो तीन स्टेप एक्स्ट्रा लिख रहा हूं कि नॉर्मल से नॉर्मल स्टूडेंट को भी मेरा स्टेप समझ में आए। ई रेस टू एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है दोस्तों, ई रेस टू एक्स, तो यहाँ पे मैंने ई रेस टू एक्स लिख दिया। बट यहाँ पे टी जैसे ई रेस टू एक्स है वैसे ई रेस टू टी है, तो ई रेस टू टी लिख दिया, पर टी के टी ही आना चाहिए था, वहां पे टू हंड्रेड टी आया, तो टी के आगे जो नंबर आता है उससे अपन यहाँ पे डिवाइड करते हैं। इंटीग्रेशन में रूल है, मैंने मेरे लेसन नंबर फर्स्ट के फर्स्ट लेक्चर में इंटीग्रेशन एक्सप्लेन करते टाइम बताया है। Then यहाँ पे ए आएगा, तो फाइनली ये देखो ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, वन जा और ये फाइव जा। तो फाइनली अगर मैं इसे कलर चेंज करके लिखना चाहता हूँ, देखो मैं यहाँ पे आई लिखूँ, e raise to two hundred t लिखूँ इक्वल टू, ये देखो ये क्या हो जाएगा, ऊपर कुछ नहीं है तो one by five e raise to two hundred t, और यहाँ पे नीचे तो कुछ नहीं है, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों प्लस ए। यहां तक का पार्ट आपको समझ में आया। अब ये पार्ट समझ में आने के बाद देखो सिस्टमेटिक देख लो, हमने आई लिखा, ये लिखा वन बाय फाइव परफेक्ट है, टू हंड्रेड और ए। अब देखो मैं क्या करूंगा, हमेशा याद रखना यहां से आई सिंगल रखने के लिए आपको e raise to two hundred t से पूरे इक्वेशन को डिवाइड करना होगा। जैसे ही मैं डिवाइड करूंगा तो यहाँ पे आई हो जाएगा, क्योंकि e raise to two hundred t यहाँ पे ऑलरेडी है, तो नीचे अगर मैं डिवाइड में लूंगा तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये वन बाय फाइव ऐसे ही रहेगा। यहाँ पे भी already e raise to two hundred t है तो ये भी डिवाइड होगा तो कैंसिल हो जाएगा। बट ए जो है, ए के यहाँ पे e raise to two hundred t नहीं है, तो वहां पे अगर मैं डिवाइड करूंगा तो नीचे रहेगा, फिर मैं अगर उसको ऊपर लूंगा तो वो माइनस टू हंड्रेड टी हो जाएगा। तो याद रखना यहाँ पे जो वैल्यू होगा इसके साथ है तो मत लिखना, इसके साथ है तो भी मत लिखना, पर जिसके साथ नहीं है सेम वो वाला वैल्यू माइनस फॉर्म में लिखना, जिसको नहीं समझ में आ रहा होगा। अब आपने ये लिख दिया, ये आपका मेन इक्वेशन हो गया, इसको चाहिए तो इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे दो। अब यहाँ पे मेन आंसर हमारा आ चुका है, आई का वैल्यू जो है वो टी के टर्म में आ चुका है, पर यहाँ पे एक कांस्टेंट है, तो हमेशा अगर ये कांस्टेंट का वैल्यू हमेशा आपको निकालना होगा, तो हमेशा इस कांस्टेंट का वैल्यू निकालने के लिए मैं यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ। कांस्टेंट का वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना चाहिए, कंडीशन पुट करना चाहिए। इनिशियल कंडीशन पे जो है आई का वैल्यू जीरो होगा और टी का वैल्यू वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा। इनिशियल कंडीशन अप्लाई कर देने का। तो देखो यहाँ पे आई का वैल्यू अगर मैं जीरो पुट करूं तो ये क्या हो जाएगा, वन बाय फाइव और प्लस यहाँ पे क्या हो गया दोस्तों ए, और यहाँ पे ई के जगह पे अगर मैं यहाँ पे जीरो पुट करूँ टी की जगह पे तो टी इंटू टू हंड्रेड भी जीरो हो जाएगा और माइनस तो ये जीरो ही होगा, तो फाइनली इसका आंसर वन हो जाएगा। और यहाँ पे देखो जीरो हो जाएगा equal to one by five plus A और e raise to zero one होगा, तो फाइनली अगर मैं ए की बात करूँ तो माइनस वन बाय फाइव। इस तरह से इतना स्टेप वाइज कोई आपको कहीं पे आपको सम नहीं दिखाई देगा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, फिर से ये वाला जो वैल्यू है इसके अंदर पुटअप करूंगा। अब देखो मैं यहाँ पे मेरा जो वैल्यू है देखो मैं फिर से निकाल रहा हूँ, यहाँ पे लिख दो फ्रॉम इक्वेशन, इसी के जस्ट नीचे लिखने का फ्रॉम इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब देखो ये वन बाय फाइव ऐसी है, यहाँ पे ए का जो वैल्यू है क्या है माइनस वन बाय फाइव, और ई जो है e raise to minus two hundred T वैसी ही है। अब अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो ई इक्वल टू, अब देखो ये वन बाय फाइव हो गया minus one by five e raise to minus two hundred T, और अगर इसे आप सॉल्व करना चाहोगे तो I which is equal to one by five. अब देखो one by five one by five बाहर आ गया तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन है, और यहाँ पे क्या है e raise to minus two hundred T. तो इस तरह से आपका ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन का आंसर आ गया। तो उन्होंने क्या बोला था कि आई का जो वैल्यू है वो टी के फंक्शन में निकालो, तो हमने निकाल दिया, इसके अंदर कोई भी कांस्टेंट टर्म नहीं है। तो इस तरह से आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या हो गया, सॉल्व हो गया। सेकंड क्वेश्चन मैं लिखता हूँ, सेकंड क्वेश्चन एक और क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ, कुछ इंटीग्रेशन के फॉर्मुलेज वाले जो साइन वाला है, और इस तरह से आप कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप इजीली हैंडल कर लोगे। तो दोस्तों चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमने लिख लिया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा वो है the equation of L R circuit is given by, भाई इसका इक्वेशन उन्होंने डायरेक्ट हमें दे दिया है, क्या बात है, इक्वेशन डायरेक्ट दे दिया और उन्होंने कंडीशन भी हमें दिया है, और हमें लास्ट में अपना आई जो है टी की तरह एक्सप्रेस करना है, जैसा पिछला सम था वैसा ही। चलो अब यहाँ पे मैं लिख रहा हूं L equal to, sorry L D I by D T plus R I equal to ten sine T. इस तरह से इन्होंने क्वेश्चन दिया है। आपको पता है कि पहले पूरे इक्वेशन को हम एल से डिवाइड करेंगे तो पूरा इक्वेशन क्या हो जाएगा हमारा, इस फॉर्म में चले जाएगा, और यहाँ पे टेन साइन टी अपॉन यहाँ पे क्या हो गया एल। इस तरह से हमारा पूरा का पूरा इक्वेशन बन गया। अब अगर आप देखोगे तो हमारे यहाँ पे अगर P का जो वैल्यू है वो दोस्तों क्या है R by L, और Q का जो वैल्यू है वो क्या है ten sine t upon L, क्योंकि यहाँ पे कोई भी हमें L और R का वैल्यू नहीं दिया है, तो इसी तरह से। अब अगर मैं इसे लिखूं तो सबसे पहले मैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालूं। इंटीग्रेटिंग फैक्टर आपको पता है e raise to P यहाँ पे क्या है दोस्तों dt है तो dt में चले जाएगा, तो e raise to p, p का वैल्यू क्या है दोस्तों r बाय एल। थोड़ा सा ये क्वेश्चन थियरी की तरह सॉल्व करना है, चलेगा, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ई रेस टू, देखो यहाँ पे मैं आर एल लिख रहा हूँ और साथ में ये आर एल कांस्टेंट है मैंने बाहर ले लिया, ये दोनों कांस्टेंट थे क्योंकि इसकी कांस्टेंट इसलिए क्योंकि इसके अंदर टी वाला टर्म नहीं है, क्योंकि यहाँ विथ रिस्पेक्ट टू टी है। अब कुछ नहीं है तो मतलब एक्स्ट्रा, जैसे हम कुछ नहीं रहेगा तो वन आता है, तो वन का इंटीग्रेशन एक्स होता है जब डी एक्स है, तो वैसे डी टी है तो यहाँ पे टी आएगा, तो साथ में टी मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये दिमाग में रखना। तो हमें I F का जो वैल्यू है वो मिल गया e raise to R T by L, ये अच्छे से दिमाग में दोस्तों बिठा के रखना। अब जैसे ही ये वैल्यू मिलेगा then हम किसके पीछे चले जाते हैं, तुरंत हम जाते हैं जनरल सॉल्यूशन के लिए। अब जनरल सॉल्यूशन के लिए अगर हम जाएँगे तो हमारा जनरल सॉल्यूशन क्या बोलता है, आई, क्योंकि यहाँ पे y की जगह पे जो आया वैल्यू वो i आया है। Then I के साथ क्या आता है, integrating factor which is equal to integration of integrating factor into q, और यहाँ पे क्या आएगा d t plus capital A. अब यहाँ पे आई, ये ई रेस टू जो भी है वो लिख दो आर टी बाय एल, बहुत अच्छे से सॉल्व करना, आराम से करना, कुछ मिस्टेक मत करना। Then यहाँ पे देखो e raise to R T by L and then Q, Q का वैल्यू क्या है दोस्तों, क्यू का वैल्यू क्या है ten sine T upon L, और यहाँ पे क्या है दोस्तों प्लस, सॉरी डी टी नहीं दिया, D T plus capital A. अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जस्ट इंटीग्रेशन आना चाहिए e raise to R L by, sorry R T by L. अब देखो यहाँ पे अगर कांस्टेंट टर्म की अगर आप बात करोगे तो सबसे पहले ये टेन कांस्टेंट है और ये एल कांस्टेंट है, क्योंकि इसके अंदर भी टी है, इसके अंदर भी टी है, तो ये आप उन बाहर नहीं ले सकते। तो कांस्टेंट टर्म मैं बाहर ले ले रहा हूँ टेन बाय एल, और अगर मैं अंदर बात करूँ तो अंदर वाला टर्म वैसे ही लिख दे रहा हूँ e raise to R T और एल और इन टू साइन टी और यहाँ पे क्या डी टी प्लस ए। अब अगर आपको इंटीग्रेशन पता होगा, चलो मैं लिख दे रहा हूँ फिर से, integration of e raise to A T sine B T, मैंने पीछे ही लिख के दिया है। इसका अगर मैं इंटीग्रेशन लिखने जाऊँ तो e raise to A T upon under root of A square plus B square, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों sine B T minus phi, and where value of phi क्या होगा कमेंट करके बता सकते हो, वैल्यू ऑफ फाई होगा tan inverse B by A. तो ये वाला फॉर्मूला अब हमें क्या करना है, यहाँ पे अप्लाई करना है, क्योंकि इसका इंटीग्रेशन इसी फॉर्मूले से निकल सकता है। तो यहाँ पे देखो ई रेस टू समथिंग है और साइन टी है, तो इसलिए, और यहाँ पे टी के आगे कुछ नहीं है, मतलब बी का वैल्यू कितना है, टी के आगे अगर कुछ नहीं है, ये देखो टी के आगे अगर कुछ नहीं है तो ये टी के आगे यहाँ बी है, तो यहाँ बी पे कुछ नहीं है तो बी का वैल्यू कितना होगा वन। और यहाँ पे अगर देखो टी के आगे, देखो टी के आगे ए है तो यहाँ टी के आगे क्या है आर बाय एल है, तो ए का वैल्यू क्या हो जाएगा आर बाय एल। थोड़ा थोड़ा सा ये दिमाग में रखना, जस्ट यहाँ पे पुटअप करो। देखो ये मैं लिख रहा हूँ I e raise to R T by L equal to ten by L वैसे ही है। अब देखो मैं इंटीग्रेशन निकाल रहा हूँ, डायरेक्ट इंटीग्रेशन का आंसर लिख रहा हूँ, e raise to A T, A T मतलब जो भी है R T by L upon under root of A square, A का जो वैल्यू है वो क्या है, आर बाय एल है, तो यहाँ पे क्या आएगा R square upon L square, A हो गया square plus B square, B का वैल्यू कितना है दोस्तों वन का स्क्वायर, तो वन स्क्वायर कर दिया। एंड दोस्तों इसके बाद क्या है, साइन बी टी है, बी का वैल्यू कितना है, बी का वैल्यू क्या है वन है, तो डायरेक्ट टी आएगा और माइनस क्या आएगा दोस्तों, डायरेक्ट फाइव आएगा। और आपको फाइव का वैल्यू भी आप निकाल दो, थोड़ा सा मैं इसको यहाँ ले रहा हूँ, हाँ फाइव का वैल्यू भी आप निकाल दो। फाइव का जो वैल्यू है वो क्या आएगा, tan inverse B by A, तो यहाँ पे five which is equal to tan inverse B का वैल्यू कितना है वन, ये देखो यहाँ पे मैंने लिखा है। देन ए का वैल्यू क्या है दोस्तों, आर बाय एल, मैं हर एक स्टेप आपको लिख के दे रहा हूँ। देन टेन इन फाइव का वैल्यू क्या आएगा, एल बाय आर, तो ये भी हो गया। अब ये होने के बाद अब आपको क्या करना है दोस्तों, बस यहाँ पे इनिशियल कंडीशन आपको अप्लाई करना है। इनिशियल कंडीशन क्या है, अब आपको यहाँ पे, सॉरी मैंने यहाँ पे इंटीग्रेशन जब अप्लाई किया तो यहाँ पे प्लस ए आएगा, प्लस ए मैंने नहीं लिखा, प्लस ए, ये वाला पार्ट कंफ्यूज नहीं होना, ये अलग पार्ट है। हाँ, अब आप क्या करो, यहाँ से थोड़ा सा इसे मैं और सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, I multiply by e raise to R T by L ten by L, देखो e raise to R T by L upon, ये देखो ये इसका मैं सिंप्लीफाई यहाँ पे करके दिखाता हूँ, R square plus L square, देखो यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन से आर स्क्वायर होगा, यहाँ पे एल स्क्वायर होगा और नीचे क्या आएगा दोस्तों एल स्क्वायर। तो फाइनली अगर मैं इसे सॉल्व करूँ तो R square plus L square आएगा और नीचे देखो नीचे भी क्या आएगा, नीचे जो एल स्क्वायर है यहाँ पे मैं अलग से रूट दूंगा, मैंने दोनों को रूट बांट दिया। तो फाइनली ये दोनों को रूट है इसलिए कैंसिल नहीं होगा, ये ऐसे ही आएगा, पर यहाँ वाला ये रूट सिंगल को था तो इसलिए कैंसिल होकर डायरेक्ट ये एल हो जाएगा। तो डायरेक्ट मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ under root of R square plus L square upon L. ऐसे कोई भी बुक में आपको इतना स्टेप वाइज चीजें नहीं लिखी होगी, तो प्लीज ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो साइड में लिखने के लिए, और जिनको ऑलरेडी आता है तो उनको जरूरत नहीं है। देन ये क्या हो जाएगा, ये देखो ये एल एल क्या हो गया, कैंसिल हो गया। एंड देन इसके बाद sine T minus five plus A वैसे ही आएगा। अब अगर मैं इसे और अच्छे से लिखूं, देखो मैं आई का वैल्यू ही निकालते जा रहा हूं, अगर मैं और इसे अच्छे से लिखूं तो ये आई हो गया, देन अगर मैं चलो पहले एक बार लिख देता हूं, e raise to R T by L equal to ten. देखो यहाँ पे टेन आया, ये वाला पार्ट चाहिए तो आप इसके नीचे लिख दो अंडर रूट ऑफ, नहीं नहीं ये, हाँ ये लिख दो R square plus L square, और यहाँ पे क्या बचा e raise to R T by L, और यहाँ पे क्या बचा साइन टी माइनस फाइव और प्लस ए। अब अगर आप ध्यान से अगर देखोगे तो e raise to R T by L से पूरे इक्वेशन को डिवाइड कर दो, तो ये क्या हो जाएगा I which is equal to ten upon under root of R square plus plus L square. अब देखो ये वाला कैंसिल हो गया, यहाँ से ये भी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से ये क्या हो जाएगा साइन टी माइनस फाइव हो जाएगा और प्लस ए रेस टू, आपको पता है पिछला सम देखा होगा आपने, इसमें इसमें कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे माइनस फॉर्म में आ जाएगा आर टी बाय एल। अब ये जो आपका आ गया, ये मुझे टेढ़ा मेढ़ा लाइन हो रहा है तो इसको मुझे खुद से ब्रैकेट देना होगा। ये देखो ये मैं खुद से ब्रैकेट दे रहा हूँ। अब यहाँ पे आप बस इनिशियल कंडीशन निकालो और इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट दो, वहां से आप ए का वैल्यू निकालो, जस्ट यहाँ पे पुटअप करो। देखो मैं यहाँ पे इनिशियल कंडीशन अप्लाई कर रहा हूँ, आप नीचे नीचे सॉल्व करना, मेरे पास इतना जगह नहीं है। तो अब देखो मैं यहाँ पे इनिशियल कंडीशन है, मतलब आई का वैल्यू मैं यहाँ पे जीरो रख रहा हूँ। यहाँ पे देखो दोस्तों टेन है और ये क्या है under root of R square plus L square. थोड़ा सा लेंथी समझा रहा है क्योंकि मैं स्टेप वाइज जा रहा हूँ, मैंने तो दो तीन स्टेप इसी में बढ़ा दिया है, लोगों समझ में आए इसलिए, नहीं तो मैं भी चाहता तो कम कर देता। अब देखो यहाँ पे टी का वैल्यू हमें क्या लेना है, जीरो लेना है। इनिशियल कंडीशन अप्लाई कर रहा हूँ कि I equal to zero and T equal to zero. Please याद रखना ये उसके नीचे का पार्ट है। तो यहाँ पे टी का वैल्यू जीरो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा minus five plus A raise to, अब देखो यहाँ पे टी है ई रेस टू, तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, e raise to zero one होता है तो डायरेक्ट ये ए ही लिख रहा हूँ। देन अगर आप इसे सॉल्व करोगे, देखो ये भी स्टेप वाइज सॉल्व करके दे रहा हूँ, ten under root of R square plus L square. अब यहाँ पे क्या हो जाएगा साइन माइनस ऑफ फाइव हो जाएगा प्लस ए, और साइन माइनस ऑफ फाइव का मतलब होता है माइनस बाहर आ जाता है, और ये क्या हो जाएगा ten sine phi upon under root of R square plus L square, ये जो माइनस था वो बाहर आ जाता है प्लस ए। फाइनली ये वहां जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो ए इक्वल टू A equal to ये क्या हो जाएगा टेन साइन फाइव और यहाँ पे क्या हो जाएगा under root of R square plus L square. तो ये पूरा का पूरा हमारा ए का वैल्यू आया। ये जो वैल्यू है दोस्तों, ये आप क्या करो पता है, वही सेम प्रोसीजर है जो पिछला सम था। ये बस यहाँ पे कैसा हो गया, इंटीग्रेशन डेंजर वाला आ गया था। डेंजर मतलब अब इंजीनियरिंग में जा रहे हो तो इतना तो आना ही चाहिए। देखो ये ten under root of R square plus L square sine, बहुत सारे लोग बहुत सारा स्टेप गायब कर सकते हैं जिनको पूरा स्टेप समझ में आ रहा है, क्योंकि मैं हर एक स्टेप लिखते जा रहा हूँ। ये वाला स्टेप भी आप डायरेक्ट यहाँ से यहाँ पहुंच सकते थे। देन यहाँ पे देखो ए का वैल्यू लिख रहा हूँ, ए का वैल्यू कितना है ten upon under root of R square plus L square और क्या है दोस्तों साइन फाई है, एंड देन इसके बाद e raise to minus R T upon L. देखो मैंने यहाँ पे ए का वैल्यू पुटअप किया। अब ए का वैल्यू पुटअप करने के बाद ये आपका आंसर राइट है, पर आप कॉमन भी ले सकते हो। I which is equal to ten under root of R square plus L square, ये दोनों बाहर ले लिया। देखो ये पूरा का पूरा पार्ट, ये पूरा का पूरा पार्ट बाहर ले लिया। तो यहां से अंदर अगर मैं देखूं तो अंदर क्या बचा, sine T minus phi plus sine phi e raise to minus R T by L. इसको अच्छे से क्लोज कर दो। तो इस तरह से ये आपका फाइनल आंसर आया। और उम्मीद कर रहा हूं कि पूरा का पूरा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अराउंड 32 मिनट्स का वीडियो हो गया, पर जो दो क्वेश्चंस मैंने सॉल्व कराए, ये दोनों क्वेश्चन अगर आपने सॉल्व कर लिया तो आपका kirchhoff's law वाला जो पार्ट है, ऑलरेडी मैंने तीन टॉपिक्स आपके कवर कर दिए और मैं टॉपिक वाइज वीडियो बनाते जा रहा हूँ। तो अगर आप तीन से चार घंटा भी अगर बैठते हो, पहला वाला अगर मेरा वीडियो देखोगे वो भी छोटा था, देन सेकेंड वाला वीडियो जो है वो भी छोटा है, देन ये वाला वीडियो भी छोटा है। थर्टी टू मिनट्स बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत छोटा है। मैं तो चाह रहा था एक दो सम और कराऊं, बट जैसे आप वीडियो देखोगे रिस्पॉन्स जैसा रहेगा तो मैं और एक्स्ट्रा सम करा सकता हूँ। एक दो सम मुझे कराना था, वो जो नाइन्टी परसेंट, अ, मैक्सिमम करंट का जो है वो वाले क्वेश्चंस मुझे सॉल्व कराने थे। बट पहले आप इस टाइप के क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कर लो, जिससे आप कोई भी टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। वो टाइप के क्वेश्चन को भी अगर आप देखोगे तो सॉल्व कर लोगे, अदरवाइज जरूर मैं सॉल्व कराऊंगा। पर अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता होगा तो प्लीज़ नीचे कमेंट करना, जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करो। जय हिंद दोस्तों।